नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो I think आजकल काफी ज्यादा सुर्खियों में चल रही है ये वाली बात कि यूएसए किस तरीके से अपने सैनिकों को afghanistan से बेसिकली एग्जिट करवा रहा है। नाउ इस चीज का फायदा उठाते हुए, क्योंकि कई सारे देश ये मान रहे हैं कि यूएसए के निकलने के बाद एक बहुत बड़ा वॉइड क्रिएट हो चुका है, china ने फैसला कर लिया है कि वो अब afghanistan के अंदर एंट्री लेने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, china afghanistan के अंदर एंट्री मिलिट्री के रूप से नहीं लेने वाली है, इंस्टेड वो यहां पर इकोनॉमिकली इस कंट्री के अंदर एंट्री लेने वाली है। यहां पर इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि किस तरीके से china अपनी डिप्लोमेसी का बहुत ही क्लेवर तरीके से इस्तेमाल करते हुए afghanistan के देश में प्रवेश करने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं, जानेंगे china की यहाँ पर रणनीति क्या होने वाली है। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के ऊपर से कर सकते हो। ऑल्सो अगर आप लोग मुझसे सोशल मीडिया फॉलो करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं using this particular ID. Right guys, हम सभी जानते हैं 1 मई की बात है, afghanistan में से विड्रॉ करने का फैसला यूएसए के नए प्रेसिडेंट मिस्टर जो बाइडन ने अनाउंस कर दिया था कि हमारे जो अधिकतर सैनिक हैं और जो नाटो के ट्रूप्स हैं वो बेसिकली 11 सितंबर 2021 के पहले पहले afghanistan के देश को छोड़कर चले जाएंगे। नाउ इस चीज के चलते हमने एक ये वाला एंगल भी डिस्कस किया था कि अगर यहाँ पर afghanistan से यूएसए के ट्रूप्स निकलते हैं तो कहीं ना कहीं china के ऊपर एक काफी बड़ा खतरा आ जाता है। कई सारे इस्लामिस्ट ग्रुप्स हैं जो कि काबू में रखे गए थे इन पर्टिकुलर अमेरिकन ट्रूप्स के द्वारा, वो शायद अब बेकाबू हो जाएं और शायद कहीं ना कहीं china के ऊपर इंपैक्ट कर सकते हैं। क्यों इंपैक्ट कर सकते हैं? क्योंकि अगर आप देखेंगे ये वाला जो कॉरिडोर है जिसको मैं यहाँ पे मार्क कर रहा हूं, इसको क्या कहा जाता है? वखान कॉरिडोर। इस वखान कॉरिडोर के माध्यम से यहां से जो तालिबान है या फिर जो अन्य कई सारे और इस्लामिस्ट ग्रुप्स हैं वो china में एंट्री ले सकते हैं। इस चीज की चिंता china को काफी देर से चल रही थी। ऑब्वियसली china इस चीज को लेकर कुछ ना कुछ तो करने ही वाला था। यहां पर देखिए दोस्तों, china के पास सबसे बड़ा हथियार क्या है? उनकी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी का। उनका निवेश करने की जो क्षमता है दुनिया भर में वो china के पास काफी ज्यादा है। तो china ने यहां पे पहले ही अनाउंस कर दिया था कि we are looking at various energy projects such as बिजली का उत्पादन एंड साथ ही में हम लोग यहां पे ऑयल एंड गैस की ट्रांसपोर्टेशन करना चाहते हैं from Central Asia through Afghanistan, जिसके चलते हम लोग बेसिकली afghanistan में एंट्री ले लेंगे। आप यहां पे देख सकते हैं Chinese firms set to invest in the Afghan energy sector, ये वाला फैसला china ने लिया था। अब रिसेंटली सामने क्या आया है कि china afghanistan में अपनी इन्वॉल्वमेंट को काफी तेजी से बढ़ा रही है। इस न्यूज को ब्रेकआउट किया गया था न्यूयॉर्क पोस्ट के द्वारा और इसके बाद इस न्यूज को कवर किया गया इंडियन मीडिया के द्वारा। आप यहां पे देख सकते हैं, amid the US withdrawal China ramping up its involvement in Afghanistan. ये खबर दोस्तों 7 जुलाई की है। किस तरीके से china अपनी इन्वॉल्वमेंट को रैंप अप कर रही है इसको समझ लेते हैं। दोस्तों दो चीजें china बड़ी चालाकी से कर रही है। सबसे पहली बात तो क्या है कि china यहां पर अपनी इन्वॉल्वमेंट को रैंप अप कर रही है Through investment and influence opportunities, यानी कि वो बेसिकली ये देख रही है कि इस पर्टिकुलर देश में जहां पर इतनी ज्यादा जंग हो चुकी है वहां पर हम किस तरीके से निवेश कर सकते हैं। साथ ही में इन्वेस्टमेंट करने के साथ साथ बीजिंग जो है यूनाइटेड स्टेट्स की काफी ज्यादा आलोचना कर रही है, ये कहते हुए कि जब us को साथ देना चाहिए था afghanistan का, उस समय वो us का साथ नहीं दे रही है। यानी कि एक तरफ तो बीजिंग जो है वो afghanistan को कुछ यहाँ पे मौके दिखा रही है किस तरीके से आपका जो है आर्थिक उत्थान हो सकता है, और दूसरी तरफ जो कंट्री छोड़कर जा रही है उसकी यहां पर आलोचना कर रही है। अब देखिए यहां पर आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल आया था, China has a big plan for the post US Afghanistan and it's worth billions. China के पास सबसे ज्यादा यहां पर सक्षम चीज क्या है कि उनके पास बहुत सारे युआन्स हैं, बहुत सारा पैसा है, जिसके चलते वो किसी भी कंट्री में जाके निवेश कर सकते हैं। ये कहानी भी सामने आई थी कि काबुल की जो अथॉरिटीज हैं, काबुल का जो प्रशासन है यानी कि afghanistan की जो अथॉरिटीज हैं, वो काफी लंबे टाइम से चाइनीज नेताओं के साथ बातचीत में लगे हुई हैं और इस बेसिकली चीज को फाइनलाइज करने की कोशिश की जा रही है कि किस तरीके से china afghanistan के इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश कर सकता है अपने जो international belt and road initiative के माध्यम से। china का फ्लैगशिप इनिशिएटिव है BRI, जिसके चलते उन्होंने दुनिया में जगह जगह जाकर इन्वेस्ट किया है। उसी चीज को बेसिकली बातचीत हो रही है कि किस तरीके से वो afghanistan में एंट्री ले सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं इस मैप के माध्यम से china किस तरीके से अपने BRI के चलते ना केवल एशिया बल्कि सेंट्रल एशिया, उसके बाद आपका यूरोप तक पहुंच चुका है। यहां से china जो है वो अफ्रीका में पहुंच चुका है और इवन साउथ ईस्ट एशिया में पहुंच चुका है, इवन मिडल ईस्ट में china पहुंच चुका है। लेकिन afghanistan के देश को china ने अभी तक टच अपॉन नहीं किया था। पाकिस्तान में आप लोग जानते ही हैं किस तरीके से china ने cpec को चलाया है, लेकिन afghanistan का देश अभी भी अनटच्ड था थ्रू the China's BRI। और अब china ने यह फैसला कर दिया है दोस्तों, the biggest revelation मैं कहूंगा इस पर्टिकुलर टाइम की, कि china cpec को असल में afghanistan में एक्सटेंड करने वाली है। आपको बताना चाहूंगा cpec china का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है when it comes to the BRI। ऐसा कहा जाता है कि ये BRI का क्राउन जूल है, ठीक है। और इसकी जो वैल्यूएशन है लगभग 62 बिलियन डॉलर के आसपास की है, जो कि केवल cpec की वैल्यूएशन है। अब कहा जा रहा है कि इसको एक्सटेंड किया जाएगा। किस तरीके से एक्सटेंड किया जाएगा ये देखिए, पेशावर जो कि cpec के ऊपर लाई करता है, ऐसा कहा जा रहा है पेशावर और काबुल के बीच में एक मोटरवे बनाया जाएगा। ये पहला कदम होने वाला है जिससे china afghanistan में एंट्री लेगा और यही मोटरवे आगे जाकर काबुल से लेकर दुशांबे तक एक्सटेंड किया जाएगा। यानी कि पाकिस्तान से होते हुए afghanistan, afghanistan से होते हुए china जो है ये आगे जाके सेंट्रल एशिया में भी एंट्री लेने की सोच रहा है through its flagship project of CPEC. Now इस चीज की कवरेज दोस्तों भारतीय अखबार the Tribune के द्वारा भी करी गई थी। China Pak footprint में इंक्रीज इन afghanistan, इसमें कई सारी ऑप्शंस को एक्सप्लोर करने की बातचीत चल रही है। सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन यहाँ पे ऑब्वियसली काबुल पेशावर का मोटरवे है, लेकिन इसके अलावा यह भी कहा जा रहा है कि cpec जो है वो रेलवेज को भी एक्सटेंड कर सकता है आगे जाके कांदाहार में। इस चीज का भी फैसला शायद यहाँ पर लिया जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंटली अगर आप देखें, china के पास एक और बड़ा यहाँ पर मौका है। afghanistan में माना जाता है कि कई सारे मिनरल्स पाए जाते हैं और उसी मिनरल्स को भी एक्सट्रैक्ट करने के लिए, टैप करने के लिए china शायद afghanistan में एंट्री लेने की कोशिश डेफिनेटली करेगा ही करेगा। सिंपली पुट अगर हम देखें, अगर काबुल को पेशावर के साथ सड़क के माध्यम से लिंक कर दिया जाता है, इसका मतलब साफ है कि afghanistan जो है औपचारिक रूप से cpec को ज्वाइन कर लेगा। अब केवल सवाल इसका आता है कि ये कब होने वाला है। ये होने वाला है ये तो फॉर श्योर मालूम है क्योंकि ऑलरेडी china जो है बातचीत कर रही है, लेकिन कब होने वाला है that is going to be a big big question. अब देखिए, china के द्वारा कई सारे ऑफिशियल स्टेटमेंट्स भी दे दिए गए हैं। china के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं जिनका नाम है वैंग यी, जिनकी फोटो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इन्होंने रिसेंटली स्टेटमेंट में कहा, as friendly neighbours which share the flow of mountain ranges and rivers, China is determined to support the peaceful transition in Afghanistan. और साथ ही में इन्होंने इस मौके पे us की आलोचना भी कर दी, ये कहते हुए कि USA was not a defender of the Afghan people. देख रहे हैं कितनी चालाकी से बात करी। सिमिलरली उसके बाद जो चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री के प्रवक्ता हैं मिस्टर जाओ लिजियान, काफी ज्यादा सुर्खियों में रहते हैं आजकल, इन्होंने भी यहां पर कह दिया कि जी हां, डिस्कशन चल रही है cpec की एक्सटेंशन को लेकर into the country of Afghanistan, लेकिन जब इनसे डिटेल्स मांगी गई तो इन्होंने डिटेल्स यहां पर शेयर नहीं करी। इतना ही नहीं, जस्ट 2 दिन पहले की बात है, जो यूएन का सेशन चल रहा था, इसमें china के जो एम्बेसडर हैं इन्होंने भी यहां पे साफ साफ कह दिया कि जो करंट स्टेट ऑफ afghanistan है इसके लिए अगर किसी को ब्लेम करा जाना चाहिए तो वो केवल और केवल यूएसए है, क्योंकि वो यहां पर सुख और शांति होने के पहले ही अपने सैनिकों को निकाल रहे हैं। तो very clearly it is obvious कि डेफिनेटली यहां पर जो है china काफी सारे तरीके अपना रहा है। एक तरफ इकोनॉमिक डिप्लोमेसी का प्रयोग कर रहा है और दूसरी तरफ साथ ही में यूएसए की भी आलोचना कर रहा है, सो that वो अफगान लोगों के और नजदीक आ सके और अपने इंटरेस्ट को भी यहां पर बचा सके। फिलहाल के लिए दोस्तों वीडियो में इतना। जाने से पहले आपको बताना चाहूंगा, Unacademy promise offer has been extended till the 14th of July. यदि आप लोग 2 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं दोस्तों तो आपको 1 साल का सब्सक्रिप्शन अनअकैडमी के द्वारा टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों आपका जो महा सब्सक्रिप्शन ऑफर है अभी वैलिड है, जिसके साथ में आपको test series free of cost मिल रही है एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपके जो प्राइजेस हैं वो थोड़े से और कम कर दिए गए हैं। पहले केवल 35% का डिस्काउंट आपको मिल रहा था, लेकिन अब जो है आपको 45% का डिस्काउंट अवेलेबल हो रहा है। और इसमें दोस्तों आपका फाइनल प्राइस पड़ेगा एक साल का 49,680 रुपीज। ध्यान रखिए इसमें आपको कोड यूज करना है ANIUPSC to get the best discounts. इसके अलावा अगर आप लोग सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो मेरे द्वारा इंडियन ज्योग्राफी और मेरे द्वारा इंडियन पॉलिटी पढ़ने का मौका आपको मिल जाएगा। दोस्तों अनअकैडमी इंडिया का टॉप एजुकेटर्स और दिल्ली की फैकल्टी और एक्स ब्यूरोक्रेट्स आपके लिए लेकर आई है अलग अलग बैचेस में, जिसको कि आप लोग यहां पर घर के आराम से बैठ के देख सकते हैं। एंड ऑल्सो बताना चाहूंगा, विक्ट्री सीरीज हमारी चल रही है जिसकी आखिरी क्लास कल होने वाली है 10th of जुलाई को। ये सेंटर स्टेट रिलेशंस मैराथन की आखिरी क्लास है। इसके बाद और क्लासेस भी यहाँ पे कंडक्ट करी जाएंगी, जुड़ना ना भूलें, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। एंड कॉम्बैट में हिस्सा आपको लेना है using the invite code ANIUPSC। Also हमारी टेस्ट सीरीज चल रही है जिसमें आप लोग हिस्सा ले सकते हैं। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.